पब्लिक टीवी आपकी आवाव संबल थाना नखासा पुलिस चौकी सिर्सी छेतर के गाउं दीमर खेडी में एक माह से अधिक से खनन माफिया तीन जेसी भी 20 डंपर से रोज रात को अवैद खनन करते थे आज रात जब एक किसान का नुकसान हुआ तो अवैद खनन ठेकेदार से किसान ने बात की कि मेरा नुकसान हो गया तो अवैद खनन ठेकेदार ने किसान से कहा कि यहां से चला जा नहीं तो गूली मार दुआ ये बात गाउं में आग की तरह फैली तभी सुबा साथ बजे गाउं के लोग इखटा होकर खनन माफिया को रोकने के लिए गए तो खनन माफिया मौके से फरार हो गया किसानों ने 100 नंबर पुलिस को सूचना दी लेकिन 100 नंबर पर भी पुलिस मौके पर नहीं पहुची और गुसाए ग्रामिलों ने डंपनों के आगे मोटर साइकल लगा कर नारेबाजी की और सिर्सी पुलिस चौकी को सूचित किया गया कुछी देर के बाद सिर्सी पुलिस चौकी से जवान मौके पर पहुँचे और पांच डम पर मिट्टी से भरे हुए सिर्सी चौकी इलम सिंग अपने साथियों के साथ थाना नखासा ले कर गए अभी तक कोई कानूनी कारवाही नहीं की गई है कि अभी एान सिर्सी चौकी अभीटud. झाल झाल